हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कुवैत में किस काम में कितना सैलरी मिलता है। दरअसल जो लोग नए होते हैं उनके अंदर काफ़ी कन्फ्यूजन होता है कि पहली बार जाएंगे तो कितना सैलरी मिलेगा, क्योंकि जितना बताया जाता है उतना मिलता नहीं है और एजेंट और ऑफिस वाले वो कभी रियलिटी बताते नहीं हैं। तो गाइस, आज का ये वीडियो बेसिकली उसी पे है कि ग्राउंड पे मैक्सिमम कितना सैलरी मिलता है। तो आप लोग वीडियो पूरा देखिएगा, आगे आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। बट चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब और साथ में घंटी का बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि आपको वर्कर से रिलेटेड वीडियो मिलती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं काफ़ी सारे कामों की लिस्ट बनाया हूँ। इन कामों में मैक्सिमम कितना सैलरी मिलता है वो आपको बताऊँगा, लेकिन तो आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि जो लोग कुवैत आना चाहते हैं उनको आने से पहले ही रियलिटी पता हो जाए। तो इसमें जो पहला काम है वो है इलेक्ट्रीशियन का। काफ़ी दोस्त हैं जो इलेक्ट्रीशियन हैं और कुवैत आना चाहते हैं, वे लोग जानना चाहते हैं कि हाँ रियलिटी में ग्राउंड पे कितना सैलरी मिलता है बेसिक, ठीक है, एक इलेक्ट्रीशियन को। गाइस, आप आईटीआई किए हैं या नहीं किए हैं, उसमें आपको मैक्सिमम कितना सैलरी मिलेगा वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो गाइस, अगर आप इलेक्ट्रीशियन हैं, अगर कुवैत आते हैं तो एज ए इलेक्ट्रीशियन आपको स्टार्टिंग में 130 से 135 केडी आपको मिलेगा, ठीक है। अब कितने लोग कहेंगे कि केडी क्या होता है, तो गाइस दिनार को ही केडी कहते हैं। दिनार कुवैत की करेंसी है। एक दिनार का इंडिया में दो सौ बासठ रुपये हो रहा है। आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि 130 से 135 के हिसाब से आपकी बेसिक सैलरी कितना होगा, ठीक है। एक दिनार का, एक केडी का इंडिया में दो सौ बासठ रुपये हो रहा है। तो ये रियलिटी में एक इलेक्ट्रीशियन को सैलरी मिलती है। दूसरी जॉब है एसी टेक्नीशियन की, same to same AC technician की भी सेम सैलरी है, एक सौ तीस से एक सौ पैंतीस दिनार, ठीक है। चाहे आप एक्सपीरियंस वाले हैं या विदाउट एक्सपीरियंस वाले हैं, आपको मैक्सिमम एक सौ तीस से एक सौ पैंतीस के डी आपको सैलरी मिलेगा। तीसरी जॉब है फीटर की। फीटर को भी 135 से 140 के डी मिलता है, 135 से 140 के डी बेसिक सैलरी मैं आपको बताऊँ। इसके बाद ओवर टाइम होता है, कंपनी रूम वगैरह सब कुछ प्रोवाइड कराती है। जो ग्राउंड पे है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। लिफ्ट टेक्नीशियन की, लिफ्ट टेक्नीशियन की 150 से 170 के डी है, ठीक है, 150 से 170 के डी है। B M S technician, B M S technician की 150 से 160 दिनार बेसिक सैलरी है, ठीक है। लेकिन तो उसके लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए, तब आपको इतना सैलरी मिलेगा। जो ग्राउंड पे है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। मेसन की, मेसन की 125 से लेकर 135 दिनार है, ठीक है, 125 से लेकर 135 के डी है। पेंटर, चाहे वॉल पेंटर है, स्प्रे पेंटर है, आपको मैक्सिमम 130 से 135 के डी मिलेगा सैलरी, ठीक है। चाहे आप वॉल पेंटर है, स्प्रे पेंटर है, ठीक है, आपको मैक्सिमम 125 से लेकर के 135 के डी आपको सैलरी मिलेगा। कारपेंटर में, कारपेंटर में चाहे जिप्सम कारपेंटर है, या शटरिंग कारपेंटर हैं या फर्नीचर कारपेंटर है, उसमें आपको मैक्सिमम सैलरी 130 से लेकर 135 के डी मिलेगा सैलरी, ठीक है। ये मैक्सिमम आपको बता रहा हूँ, एक्यूरेट नहीं बता रहा हूँ कि बस आपको 130 ही मिलेगा, इससे ज़्यादा भी मिल सकता है, इससे कमती भी मिल सकता है। मैं आपको मैक्सिमम सैलरी बता रहा हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं इंजीनियर की। गैस इंजीनियर में कई कैटेगरी होती है, चाहे आप सिविल इंजीनियर हैं, मैकेनिकल इंजीनियर हैं या इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हैं, सेफ्टी इंजीनियर हैं, उसमें आपको जो मैक्सिमम सैलरी मिलता है बेसिक, वो 300 से लेकर के 500 केडी तक मिलता है, 300 से लेकर 500 केडी तक मिलता है, ठीक है। लेकिन तो उसके लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, तब आपको इतना सैलरी मिलेगा। इंजीनियर में आप किसी भी कैटेगरी से हैं, आपको मैक्सिमम 300 केडी से स्टार्टिंग सैलरी आपको मिलेगा। अब बात करते हैं जेसीबी ऑपरेटर। काफ़ी दोस्त हैं जो जेसीबी ऑपरेटर हैं, कुवैत में ऑपरेट करना चाहते हैं, तो उनको स्टार्टिंग 160 से लेकर 170 के डी मिलेगा, ठीक है। 160 से लेकर 170 के डी मिलेगा। उसके बाद ओवर टाइम होता है, कंपनी एकोमोडेशन, ट्रांसपोर्टेशन सब कुछ प्रोवाइड कराती है। अब बात करते हैं मोबाइल क्रेन ऑपरेटर की। मोबाइल क्रेन ऑपरेटर में भाई टन के हिसाब से सैलरी मिलता है। कुछ लोग 70 टन का ऑपरेट करते हैं, कुछ लोग 200 टन का ऑपरेट करते हैं, तो जो जितने टन का ऑपरेट करता है उसको इसके हिसाब से सैलरी मिलती है। तो मैं आपको मैक्सिमम बता रहा हूँ कि अगर आप 70 टन का ऑपरेट करेंगे तो उसमें आपको 160 से 170 दिनार मिलेगा, ठीक है। अगर आप 200 या 300 टन का ऑपरेट करते हैं तो उसमें आपको मैक्सिमम 220 से लेकर 300 दिनार आपको सैलरी मिलेगा, ठीक है, as a mobile crane operator. अब बात करते हैं हेल्पर की। गाइस काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि भाई जो हेल्पर होते हैं, मैकेनिकल हेल्पर होते हैं, सिविल हेल्पर होते हैं, हेल्पर को कितना सैलरी मिलता है। तो गाइस हेल्पर को 85 से लेकर 90 दिनार तक सैलरी मिलता है एज ए हेल्पर को, ठीक है। चाहे आप किसी भी लाइन में आते हैं, 85 से लेकर 90 दिनार तक सैलरी आपको मिलेगा। उसके बाद ओवर टाइम होता है, कंपनी रूम वगैरह प्रोवाइड कराती है, ठीक है। ये रियलिटी है, ये ग्राउंड पे सैलरी मिलता है, ठीक है। ये वीडियो बनाने का मकसद एक ही है कि आप लोगों को आने से पहले रियलिटी पता चल जाए। गाइस हमसे बोलने में जो भी मतलब गलती होगी वो भी लोग आप लोग माफ़ करना, ठीक है, क्योंकि मैं तो कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ क्योंकि मैं भी एक वर्कर हूँ आप लोगों की तरह। अब बात करते हैं स्टील फिक्सर की। काफ़ी दोस्त स्टील फिक्सर हैं जो कुवैत में आना चाहते हैं काम करने के लिए, तो वे लोग भी पूछते हैं कि भाई रियलिटी में कितना सैलरी मिलता है। तो वह स्टील फिक्सर में 130 से 140 दिनार सैलरी मिलता है, 130 से 140 दिनार, 130 भी मिल सकता है, 135 भी मिल सकता है, 140 भी मिल सकता है, ठीक है। तो कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है। अब बात करते हैं लाइट ड्राइवर की। काफ़ी दोस्त लाइट ड्राइवर हैं जो कुवैत में आना चाहते हैं, तो उनकी जो मैक्सिमम सैलरी होती है 150 से लेके 170 दिनार मिलता है, ठीक है। 150 से लेकर 170 दिनार सैलरी मिलता है, ठीक है। हैवी ड्राइवर कुछ लोग हैं जो आना चाहते हैं, तो उनकी हैवी ड्राइवर की 180 से लेकर 220 दिनार मिलता है, 180 से लेकर 220 दिनार। और किचन हेल्पर में काफ़ी दोस्त हैं जो किचन हेल्पर में आना चाहते हैं, तो किचन हेल्पर में 100 से लेकर 110 दिनार सैलरी मिलता है, 100 दिनार से लेकर के 110 दिनार तक सैलरी मिलता है एज ए किचन हेल्पर में। कार मैकेनिक कुछ लोग हैं, ठीक है, कार मैकेनिक में आना चाहते हैं तो उनकी सैलरी 140 से लेकर के 200 केडी तक है, ठीक है, 140 से लेकर के 200 केडी तक है, ठीक है। मैक्सिमम आपको बता रहा हूँ। कुछ लोग रीगर हैं, रीगर में आना चाहते हैं तो उनकी सैलरी 140 से लेकर के 150 दिनार है, ठीक है, 140 से लेकर के 150 दिनार। वेल्डर कुछ लोग हैं तो वेल्डर में कई कैटेगरी होती है, ठीक है। अगर आप आर्गन वेल्डर रहेंगे तो उसमें हाई सैलरी मिलती है, जैसे कि आपके पास एक्सपीरियंस है, आप सिक्स जी वेल्डर हैं तो उसमें आपको 200 दिनार भी मिल सकता है। अगर आप आर्क वेल्डर हैं, मिग वेल्डर हैं तो उसमें आपको ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, जानकारी नहीं है, तो उसमें आपको मैक्सिमम 140 से लेकर के 160 दिनार आपको सैलरी मिलेगा। तो गाइस ये सब रियलिटी थी जो मैं आप लोगों को बताया अपने वीडियो के माध्यम से। काफ़ी दोस्त आना चाहते हैं कुवैत, तो मैं सोचा इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए ताकि आप लोगों को आने से पहले हर एक चीज़ के बारे में जानकारी हो जाए, क्योंकि कोई भी आदमी पहली बार कहीं भी जाता है तो उसको काफ़ी मतलब कन्फ्यूजन होता है वहाँ के बारे में। तो गाइस मेरे वीडियो बनाने का मकसद एक ही होता है कि यहाँ से आने से पहले आप लोगों को हर एक चीज़ के बारे में जानकारी हो जाए। जब जानकारी आपके पास रहेगी तो आपके अंदर किसी तरह का कन्फ्यूजन नहीं रहेगा, तो यहाँ पे आने के बाद आपको पछतावा नहीं होगा। अगर आपको फुल जानकारी नहीं रहेगी यहाँ के बारे में, जैसे कि मान लीजिए कि आपको वहाँ पर सैलरी बताएगा डेढ़ सौ दिनार, यहाँ पे आने के बाद उस काम में आपको 120 या 130 दिनार सैलरी मिलेगा, तो आप पछताने के अलावा कुछ कर नहीं सकते हैं। तो जो रियलिटी है वो रियलिटी मैं आप लोगों को बता दिया। आगे आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि हाँ आपको किस काम में आना है, कितनी सैलरी में आना है, ठीक है, आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। तो I hope कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। हमसे जो भी गलती हो गई होगी वो आप लोग माफ़ करिएगा अपना छोटा भाई समझ करके, और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं भी एक वर्कर हूँ और वर्कर के लिए ही वीडियो बनाता हूँ, जो रियलिटी होती है वो रियलिटी मैं आप लोगों को बताता हूँ, ठीक है। नमस्कार, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ।